नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका राजनीतिक गलियारे में। आज का मुद्दा है rajasthan. rajasthan मुद्दा इसलिए बनता जा रहा है बार बार क्योंकि sachinpilot को मुख्यमंत्री पद नहीं मिल रहा। जिम्मेदारी देने की बात की जाती है लेकिन जिम्मेदारियां नहीं दी जाती। लोगों का कहना है, जनता का कहना है यहाँ पर sachinpilot का सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल किया जाता है। आखिरकार क्यों? क्या राहुल गांधी, सोनिया गांधी इस बात पर चुप्पी क्यों साधे बैठे? साथ ही साथ अब यहाँ जिम्मेदारी दी गई थी मल्लिकार्जुन खड़गे को, अब वो यहाँ पर भी बोलते हुए नजर नहीं आए। लेकिन आपको उस बीच कुछ खबरें बता दें कि यहाँ पर जो गहलोत के विधायक थे वो कहीं ना कहीं बगावत कर सकते हैं। इस बीच एक और बड़ी जानकारी सामने आई कि राजेंद्र गुढ़ा ने भी साफ कह दिया है कि अगर जल्द से जल्द फैसला नहीं लिया जाता, rajasthan में बदलाव नहीं किया जाता, परिवर्तन नहीं किया जाता तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। उन्होंने भी ये बात कही। साथ ही साथ आपको बता दें हनुमान बेनीवाल है, वो भी लगातार यहाँ पर ashok gehlot पर तंज कसते नजर आ रहे हैं। यहाँ पर दिव्या, दिव्या मदेरना है और भी बहुत सारे नेता है जो गहलोत को बिल्कुल ज्यादा पसंद नहीं करते लेकिन नाम लेकर बात नहीं करते। तो आज का मुद्दा यही बना हुआ है कि आखिरकार sachinpilot को सिर्फ जिम्मेदारियां देने की बात की जाती है लेकिन जिम्मेदारियां नहीं दी जाती। साथ ही साथ ये भी मुद्दा है कि सीएम, अ, बनने के सपने भी दिखाए जाते हैं लेकिन सो, अ, वो पूरे होने से पहले कहीं ना कहीं तोड़ दिए जाते हैं। लेकिन अब कुछ खबरें ऐसी सामने आई हैं कि यहाँ पर, अ, जो sachinpilot के समर्थक है, जो विधायक है, वो कहीं ना कहीं राहुल गांधी को धमकियां देते नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा है कि र-, भारत जोड़ो यात्रा जब दिसंबर महीने में शुरू होगी तो उससे पहले फैसला ले ले या फिर आने वाले समय में इंतजार करें कि हम क्या करने वाले हैं। अब इन्हीं सारे मुद्दों पर चर्चा करने के लिए अबरार भी मेरे साथ मौजूद है, तो सवाल लेंगे कि आखिरकार rajasthan में हो क्या रहा है, क्यों यहाँ पर सारी चीजों पर फुल स्टॉप नहीं लगाया जा रहा, लगातार सवाल क्यों उठाए जा रहे हैं कि पायलट को जिम्मेदारी कब। अबरार मेरे साथ यहाँ पर है। अबरार, अ, लगातार हम rajasthan को देख ही रहे हैं यहाँ पर कि सिर्फ और सिर्फ पायलट को जिम्मेदारी देने की बात की जा रही है। अब यहाँ पर, अ, भारत जोड़ो यात्रा की सबसे पहले बात करेंगे, दिसंबर में rajasthan में आएगी, तो क्या लगता है कि यहाँ पर, अ, जिस तरीके से विधायकों ने कहा कि उससे पहले फैसला ले लिया जाए, क्या लगता है अगर फैसला नहीं लिया गया तो क्या करते नजर आएंगे विधायक?
देखिए, विधायकों को लेकर के जिस तरीके से रामेश्वर डूडी जैसे बड़े नेता जो कि विपक्ष के चेहरे के तौर पर भी जो है विधानसभा में अपने काम को अंजाम दिए, तो जाहिर सी बात है कि उनके बयानों से अगर जोड़ करके देखा जाए इस पूरे मुद्दे को तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी काफ़ी ज़्यादा संजीदा हुई है और हो सकता है कि इस पूरे मामले का हल विधानसभा चुनाव से पहले निकाला जाए, क्योंकि इस कड़ी में आप देखें कि आचार्य प्रमोद कृष्णम जैसा बड़ा नेता जो कि प्रियंका गांधी के सलाहकार के रूप में भी काम करते हैं, तो ऐसे में उन जैसे नेताओं का rajasthan का दौरा करना, सीपी जोशी से मुलाकात होना, ये तमाम बातें दर्शाती है कि दरअसल कांग्रेस पार्टी अब पूरी तरीके से जो है इस पूरे मामले पर जो है गंभीर है। और जाहिर सी बात है कि गंभीरता से अगर इस मुद्दे को हल करने की पहल पहले भी की जाती है तो जाहिर सी बात है कि ये मामला पहले ही हल हो चुका होता, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी ने ताखिर की, जिसका नतीजा आज ये देखिए।
लेकिन अगर देखा जाए यहाँ पर कि बहुत सारे विधायक ऐसे हैं, अ, पार्टी में जो कहीं ना कहीं गहलोत के खिलाफ नजर आ रहे हैं, जिसमें से राजेंद्र गुढ़ा ने तो ये कह दिया है कि वो पार्टी से इस्तीफा दे देंगे।
खाचरियावास भी कहीं ना कहीं यहाँ पर पायलट के साथ में नजर आते हैं, दिव्या मदेरना भी बातों बातों में इशारा कर देती है, तो बहुत सारे ऐसे विधायक हैं। अगर ये विधायक यहाँ पर पूरी तरीके से बगावत करते हैं गहलोत गुट से, तो क्या होगा कि क्या गहलोत गुट यहाँ पर पूरी तरीके से टूट जाएगा? उसके बाद पार्टी की क्या तस्वीरें सामने आएगी?
देखिए, विधायकों की अगर बात की जाए, गुटबाजी की बात की जाए तो राजेंद्र गुढ़ा से लेकर के ashok gehlot के खेमे के जो तमाम विधायक हैं, चाहे परसादी लाल मीणा हो, ऐसे कई तरीके के चेहरे हैं जो कहीं ना कहीं इस पूरे मामले पर गुटबाजी तो ज़रूर देखी जा रही है। लेकिन ये बात तय है कि अभी दरअसल मामला कुछ ऐसा है कि sachinpilot की हिमायत में कुछ नेता बोलते नजर आ रहे हैं, ashok gehlot की हिमायत में कुछ नेता बोलते नजर आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अपने नंबर को बढ़ाने की एक कोशिश की जा रही है। लेकिन जब मामला हल की ओर आगे बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है कि सब नेता एक साथ मिलकर के एक मंच पर जो है बात करने को जरूर तैयार होंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पर नेताओं को लेकर के पक्षबाजी जरूर है, लेकिन पार्टी के भीतर सब रहना चाहते हैं। और जाहिर सी बात है कि कांग्रेस पार्टी अगर इस मामले का हल तलाशेगी तो इसका हल भी जरूर निकल जाएगा।
लेकिन अगर अभी देखा जाए भारत जोड़ो यात्रा को हम लोग लगातार देख रहे हैं कि यहाँ पर राहुल गांधी महाराष्ट्र पहुंचे, महाराष्ट्र में फिर पायलट को आगे किया, फिर पायलट को जिम्मेदारी दी गई। उसे मैं कुछ दिन पहले हिमाचल में स्टार प्रचार की जिम्मेदारी दी गई थी, गुजरात में भी जिम्मेदारी दी जाएगी। तो यहाँ पर जनता का कहना है कि sachinpilot बहुत ही अच्छे नेता है, वो मजबूत नेता है, युवा चेहरा है, इस वजह से उनका इस्तेमाल बार बार किया जा रहा है। लेकिन जिम्मेदारी देने पर कहीं ना कहीं यहाँ पर घबरा रही है राहुल, राहुल गांधी, सोनिया गांधी दोनों घबरा रही कि पायलट को अगर जिम्मेदारी दे दी गई तो ऐसा ना हो कि जल्दबाजी हम पे ही भारी पड़ जाए।
देखिए, sachinpilot को जब जब जिम्मेदारी दी गई, चाहे वो rajasthan की बात हो, चाहे वो हिमाचल प्रदेश की बात हो, इन तमाम जगहों पर उन्होंने बेहतर ढंग से काम किया है। और यही वजह है कि आज हिमाचल प्रदेश की सियासत में भी आप देखिए कि हिमाचल प्रदेश कांग्रेस के लिए काफ़ी ज़्यादा मायने रखता था और उनको इस्तेमाल करने का एक बड़ा जो कारण था कांग्रेस पार्टी का वो यही था कि दरअसल वहाँ पर जो चुनावी नतीजे हैं वो बिल्कुल बदला जाए और इसी कड़ी में sachinpilot का चेहरा जो वहाँ पर सामने रखा गया था। लेकिन नतीजों के बाद ये बात स्पष्ट हो पाएगी कि दरअसल sachinpilot का कितना इस्तेमाल करना कांग्रेस के पक्ष में रहा और कितना उनके विरोध में रहा। तो कुल मिलाकर के आप कह सकते हैं कि sachinpilot जितनी निष्ठा के साथ पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं, उससे यही लगता है कि उनको कहीं ना कहीं पार्टी की तरफ से ये आश्वासन जरूर मिला हुआ कि भविष्य में उनको मुख्यमंत्री के पद पर जरूर नियुक्त किया जाएगा, भले अभी कुछ ताखीर देखने को मिल रही है।
तो अगर ऐसा लगता है पायलट को कि जल्दी उन्हें यहाँ पर मुख्यमंत्री पद पर जरूर यहाँ पर कहीं ना कहीं दिया जाएगा इन फ्यूचर, अगर ऐसा सोचा जा रहा है, तो अभी अगर देखा जाए तो समर्थकों में जो गुस्सा लगातार बढ़ता जा रहा है, आखिरकार उसके पीछे की क्या वजह है? क्या यहाँ पर लोग अब बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रहे ashok gehlot को और इस वजह से सब कुछ देखना पड़ रहा है?
देखिए, ashok gehlot को लेकर के जनता का जो आप कह सकते हैं मैंने सिर्फ जिस तरीके से बदला है, खास तौर से उन्होंने जो विधायकों के साथ विधायकों का साथ लेकर के जो एक बड़ा खेल करने की कोशिश की और उस खेल की वजह से कहीं ना कहीं उनकी जो आप कह सकते हैं कि इमेज है उसको भी एक बड़ा झटका लगा। खासतौर से आप समझिए कि दो बार मुख्यमंत्री का कार्यकाल पूरा करने वाले नेता अगर इस तरीके से विधायकों को आड़ बना करके कहीं ना कहीं sachinpilot को अगर मुख्यमंत्री बनने से रोकते हैं तो जाहिर सी बात है कि उनकी इमेज पर एक असर जरूर पड़ा और जनता उनसे काफी ज्यादा नाराज है। और आप कहें कि जो मौजूदगी की बात की जाए, प्रेजेंस की बात की जाए, तो sachinpilot को लेकर के ज्यादा देखने को मिलती है। और यही वजह है कि पार्टी की ये मजबूरी आप कह सकते हैं कि उनको मुख्यमंत्री पद पर जो sachinpilot को जो है नियुक्त करना ही पड़ेगा, वरना कांग्रेस पार्टी का हश्र जो है पंजाब जैसा हो जाएगा rajasthan में।
लेकिन अगर गहलोत यहाँ पर इस्तीफा दे देते हैं और उनके विधायक भी उनके साथ चले जाते हैं तो पार्टी तो टाइम से पहले ही टूट जाएगी फिर।
देखिए, विधायकों की अगर बात की जाए तो दरअसल विधायकों को भी इस बात का इल्म था कि अगर वो इस तरीके का कदम उठाते हैं तो कांग्रेस पार्टी बिरानवे विधायकों को पार्टी से बाहर नहीं करेगी। और यही वजह रही कि खुद कांग्रेस पार्टी ने अभी तक उन तमाम विधायकों पर फैसला भी नहीं लिया, न कि न ही कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कोई फैसला लिया। तो जाहिर सी बात है कि उतनी बड़ी संख्या में विधायक जो है ashok gehlot के साथ भी नहीं जाना चाहेंगे, क्योंकि कुल मिलाकर के आप समझिए कि मुनाफे की राजनीति हर कोई करना चाहता है। और यही वजह है कि विधायकों ने भले ही उनके साथ उस समय जाने का निर्णय लिया, लेकिन जब पूरी तरीके से इस पूरे मामले का जो है स्पष्टीकरण देखने को मिलेगा तो विधायक कहीं ना कहीं सोच समझ करके फैसला लेंगे। और हो सकता है कि मात्र पांच छह विधायक गहलोत के साथ जाए।
क्योंकि कहीं ना कहीं अगर देखा जाए पार्टी में हर किसी को पद का लालच होता है और वहीं पर अबरार ने भी अपनी बात बखूबी तरीके से रखी है, लेकिन यही मा-, मामला सामने आता है कि आखिरकार यहाँ पर sachinpilot को सीएम पद देने में इतनी ज्यादा देरी क्यों हो रही है? कि यहाँ पर डर चुके हैं गहलोत और गहलोत यहाँ पर सोनिया गांधी राहुल गांधी से पूरी तरीके से अलग हो जाएंगे, इस वजह से इतनी देरी की जा रही है। और भी बहुत सारी ऐसी जानकारी है जो लगातार देखने को मिल रही है, क्योंकि साथ ही साथ देखा जाए तो rajasthan में भी भारत जोड़ो यात्रा पहुंचने वाली है, वहां पर पहुंचेगी और राहुल गांधी के गहलोत और पायलट के बीच में हो रहे मनमुटाव को यहाँ पर कम कर पाएंगे या फिर यहाँ पर फेल होते नजर आएंगे, ये जानकारी लगातार सामने आ रही है। अब देखना यही है कि आने वाले समय में क्या होता है, यहाँ पर किस तरीके से बदलाव होता है या फिर नहीं। अपनी राय जरूर दीजिएगा sachinpilot को लेकर और बाकी खबरों के लिए लगातार देखते रहिए next9news।